हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, साथ ही साथ बहुत इंटरेस्टिंग भी होने वाली है, because इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं जब आपकी 1000 सब्सक्राइबर्स एंड 4000 घंटे वॉच टाइम कंप्लीट हो जाते हैं और आप जब चैनल रिव्यू के लिए भेजते हो तो आपके आपके पास कुछ इस तरह का मैसेज आपके पास आता है। आप देख सकते हो मेरे डिस्प्ले पर। जब आपके पास इस तरह का मैसेज आता है तो भाई आप लोग परेशान हो जाते हो, यार हमने इतनी मेहनत करी है और फिर भी हमारा चैनल मोनेटाइज नहीं हो पा रहा है। लेकिन आपने इतनी मेहनत के साथ साथ क्या मिस्टेक करी है आपको जो आपको नहीं करनी चाहिए थी, और आप अब आपने ये मिस्टेक कर तो दी, लेकिन अब आप अब इनसे कैसे बचा जा सकता है वो भी मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ इस वीडियो में, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ अपनी लैपटॉप के डिस्प्ले पर और दिखा देता हूँ भाई एक चैनल को जिनके 1000 प्लस सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं एंड 4000 घंटे वॉच टाइम कंप्लीट हो चुके हैं। तो उनका चैनल को क्यों रिजेक्शंस मिला, क्यों रिजेक्ट कर दिया यूट्यूब ने उनका चैनल्स को मोनेटाइज करने से, मैं आप, आज आपको कंप्लीट बताने वाला हूं इस वीडियो में। और उसके बाद जब आपके पास ये मैसेज आएंगे अब उनसे आप कैसे बच सकते हो, अब आप मोनेटाइजेशन के लिए री अप्लाई कैसे कर सकते हो वो भी आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो में। तो चलता हूं सीधा अपने लैपटॉप की डिस्प्ले पर।
तो दोस्तों ये वो चैनल है इनका चैनल मोनेटाइज नहीं हो पाया था और क्या इन्होंने गलती करी है मैं आज आपको कंप्लीट दिखाने वाला हूं। तो इनका चैनल मैंने खोल लिया है और आईडी पासवर्ड इन्होंने मेरे को अपना दे दिया था। सबसे पहले जाते हैं यूट्यूब स्टूडियो में और यूट्यूब स्टूडियो में जाने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं इनके 2915 सब्सक्राइबर्स हैं टोटल। और यहां पर आप देख सकते हैं ऊपर लिखा हुआ है important notice video review a copyright claim, ठीक है, और channel is no longer monetizations. यहाँ पर मतलब इनके पास नोटिफिकेशंस भी आ गया था क्योंकि इन्होंने कुछ वीडियोस डाल रखी थी जो किसी और का कंटेंट था, तो जिस वजह से जब इनका सारे के सारे रिक्वायरमेंट्स इनसी 1000 सब्सक्राइबर्स हैं, 4000 घंटे वॉच टाइम कंप्लीट हो गए, बल्कि 4000 घंटे से भी ज़्यादा इनके वॉच टाइम कंप्लीट हो गए थे और 2910 इनके सब्सक्राइबर्स हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर ये देख सकते हैं आप reused content की वजह से इनका चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ क्योंकि इन्होंने दूसरों की वीडियो डाली हुई थी। अब भाई ये तो सबको आ जाता है कि भाई reused content आ गया, अब इससे हम क्या इसका सॉल्यूशन है वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो में बने रहे एंड तक। सबसे पहले जब हम इस एरो को डाउन करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मोनेटाइजेशन के लिए क्या चीज़ करनी है और क्या चीज़ नहीं करनी है, do and don't. आप यहाँ पर ये पढ़ सकते हैं स्टेप बाय स्टेप, आप यहाँ पर एग्जाम्पल के साथ यहाँ पर पढ़ सकते हैं। और जो इन्होंने जो इनकी वीडियोज़ थी वो इन्होंने डिलीट कर दी, reused content की जो नोटिफिकेशन आई थी वो तो इन्होंने वहाँ से डिलीट कर दी है वीडियो। लेकिन अब मैं आपको बता देता हूँ, सेकंड नंबर पर आप देख सकते हैं यहाँ पर edit your channel and reapply for monetizations. अब सेकंड स्टेप क्या है, जब उन्होंने डिलीट कर दी वहां से वीडियो तो वॉच टाइम भी कम होता है, तो लेकिन इनका वॉच टाइम कम नहीं हुआ। कारण उसका ये था क्योंकि जो इनकी वीडियोस reused content में थी वो शॉर्ट्स शॉर्ट्स थी जिन पर मिलियंस में व्यूज थे, तो जब उन्होंने उनको डिलीट किया तो उस पर इतना इफेक्ट नहीं पड़ा मोनेटाइज इस पे वॉच आवर्स पे, तो वॉच आवर्स भी इनके 4000 प्लस ही रह गए, सौ डेढ़ सौ।
आवर्स शायद इनके कम हुए हैं, तो 4000 प्लस ही हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इनकी टू स्टेप वेरिफिकेशंस भी हो रखी है और नो एक्टिव कम्युनिटी गाइडलाइंस को स्ट्राइक भी नहीं है इनके पास, और 2910 सब्सक्राइबर्स हैं जो कि 1000 से ज़्यादा हैं, और 4000 घंटे इनका वॉच टाइम है। और आप यहाँ पर भी देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है री अप्लाई। री अप्लाई कैसे कर सकते हैं, इन्होंने सारी वीडियोस को डिलीट कर दिया जिन जिन पर रीयूज कंटेंट आ रहा था। और यहाँ पर आप सेकंड नंबर पर पढ़ें, edit your channel and apply for monetization, make change to your channel based on our feedback, ठीक है। Changes can include editing for deleting video and uploading video details, ठीक है। और यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको पढ़ना भाई। You can reapply start from 20 January 2022 as longer as your channel meet the following requirement, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने इनको बोल भी दिया कि भाई आप 20 जनवरी को अपने चैनल को रीअप्लाई कर सकते हो। अभी यहाँ पर रीअप्लाई पे कोई ब्लू टिक नहीं आ रहा है, लेकिन ये 20 जनवरी को अपने चैनल को फिर रीअप्लाई कर सकते हैं, फिर इनका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, ठीक है। तो भाई आप लोग इतनी मेहनत करते हो, सब कुछ करते हो, और फिर आप दूसरा कंटेंट, मतलब इतनी मेहनत करके आप कंटेंट डालते हो, इतने टाइम से मेहनत करते हो, और फिर उस पर रीयूज कंटेंट आ जाता है, तो भाई कहीं ना कहीं बुरा लगता है। मैंने अपनी वीडियो में पहले ही बताया है और सब क्रिएटर्स बताते हैं भाई, जब आप चैनल अपना शुरू करते हो तो भाई अपना कंटेंट रखा करो जेन्युइन, किसी का एक सेकंड एक सेकंड का भी आप किसी से किसी का कंटेंट चोरी मत किया करो भाई, क्योंकि लोग कितनी मेहनत करके कंटेंट बनाते हैं और हमारा सेम कंटेंट अगर हम किसी का कंटेंट यूज़ करते हैं तो भाई उसको बुरा लगेगा, इसलिए यहाँ पर रीयूज़ कंटेंट की वजह से चैनल मोनेटाइज नहीं होता। तो I hope आपको समझ आ गया होगा। आपने तो आपने लाइव देख लिया कि भाई क्यों मिलता है reused content का, हमारे पास नोटिफिकेशंस क्यों आता है और हमें ये नहीं करना चाहिए भाई, आप इससे बचो, ये कहीं ना कहीं नुकसानदायक है। तो गाइस एक इंपॉर्टेंट बात और, सबसे पहले आपको अपनी सारी की सारी वीडियोस पर देखना है कि भाई किस किस वीडियो पर आपको reused content का नोटिफिकेशंस आया है, ठीक है। आपको उस reused content की जो वीडियो है उनको वहाँ से डिलीट कर देनी है, ठीक है। जब आप डिलीट कर दोगे, ऐसा नहीं कि भाई आपके पास एक नोटिफिकेशन आया तो आपने एक वीडियो डिलीट कर दी और फिर आप चैनल अप्लाई के लिए फिर दोबारा अप्लाई करोगे, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं करना है आपको। आपको सारी वीडियोस देखनी है कि किन किन वीडियोस पर आया है। जब आप डिलीट कर दोगे उसी के बाद फिर आपको सेकंड एडिटिंग में जाकर आपको पता चल जाएगा कि आप अब री अप्लाई किस डेट में कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर इनको डेट मिल चुकी है, ये 20 जनवरी को अपना चैनल, अपने चैनल को री अप्लाई कर सकते हैं।
दोस्तों ये आप अब समझ गए होंगे कि अब आपको किस तरह से मेहनत करनी है अपने चैनल्स पर और आपको ये गलती है नहीं करनी है जो आपने गलती करी है। बेसिकली दोस्तों ये गलतियाँ आप लोग सोचते हैं कि भाई हमारा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, लेकिन ये कहीं ना कहीं बड़ी मिस्टेक है। अगर आप किसी का कंटेंट अपने यूट्यूब पर डालोगे, इसी तरह की चीज़ों से आपको सामना करना पड़ सकता है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आपको किसी का दूसरे का कंटेंट नहीं यूज़ करना है अपने वीडियोज़ के अंदर, तभी आप अपने चैनल्स को मोनेटाइज कर पाओगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.